आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है the hind brain in frog consist of. तो देखो जैसे कि अगर हम बात करें हिंड ब्रेन रीजन की frog के, तो हमें पता है हिंड ब्रेन होता है जो frog का एक मेजर पार्ट कंसिस्ट करता है और डिवाइडेड होता है टू पार्ट्स के अंदर। जैसे कि हम बोल सकते हैं पहले पार्ट को वो है हमारा सेरिबेलम रीजन। इसके बाद अगर हम सेकंड वाले की बात करें तो वो है हमारा मेडुला रीजन, जिसे हम बोलते हैं मेडुला ऑब्लोंगेटा भी। अगर हम सेरिबेलम रीजन की बात करें पहले frog के, तो हम बोल सकते हैं ये कंसिस्ट करता है डिफरेंट जोन्स पे। तो हम यहाँ बोल सकते हैं इसकी जो रेंज होती है वो फॉलो करती है एक रूडिमेंट्री रेंज, या हम बोल सकते हैं एक रूडिमेंट्री नैरो सिस्टम। यहाँ पे रूडिमेंट्री नैरो सिस्टम इसलिए बोला गया है क्योंकि जो सिग्नल्स ट्रांसफ़र होते हैं और इनके जो इंफॉर्मेशन एक्टिविटी ट्रांसफ़र होती है डिफरेंट बॉडी रीजन्स में, वो कंसिस्ट होती है इस रूडिमेंट्री नैरो सिस्टम से। ये ट्रांसफर सेक्शन है जो कंसिस्ट करता है ऑफ बैंड रीजन, और यहाँ पे जो बैंड होगा वो कंसिस्ट होगा सॉलिड बैंड से। ये प्रेजेंट होता है डॉर्सल जोन पे, हम बोल सकते हैं डॉर्सल ये फाउंड होता है। इसके साथ अगर हम इसके रीजन की बात करें तो हमको पता है ये प्रेजेंट होता है बिहाइंड द ऑप्टिक लोब्स। देखो जैसे कि हमने बात करी थी लोब सिस्टम की, तो ये ऑप्टिक लोब्स जो होते हैं एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं ब्रेन यूनिट के अंदर। इसके साथ साथ हम बोल सकते हैं ये रेगुलेट करता है डिफरेंट फंक्शन को। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें वेस्टिबुलो ऑक्यूलोमोटर का, तो हम बोल सकते हैं ये रीजन जो होता है इसका वेस्टिबुलो ऑक्यूलोमोटर, जैसे कि इस नाम से हमें पता लग रहा है ये डिफरेंट मोटर नर्व का काम करता है यहाँ पे, जो ब्रेन के रेगुलेशन सिस्टम को मेंटेन रखता है और एक इम्पॉर्टेंट मूवमेंट रखता है आई रीजन्स का। तो हम बोलेंगे सेरिबेलम का फंक्शन ये होता है। इसके बाद अगर हम बात करें वो है हमारा मेडुला ऑब्लोंगेटा रीजन। देखो तो अगर हम मेडुला ऑब्लोंगेटा की बात करें तो ये कंसिस्ट करता है शॉर्ट रेंज में इन दी हिंड ब्रेन। इसके साथ साथ अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो जो मेडुला रीजन का स्ट्रक्चर होता है वो फॉर्मेशन करता है एक ट्रायंगुलर रेंज की, या हम बोल सकते हैं एक ट्रायंगुलर शेप की। इसके साथ हम बोल सकते हैं ये वाइडनिंग रीजन है, या हम बोल सकते हैं जॉइनिंग रीजन है स्पाइनल कॉर्ड का। इसके अंदर एक डिस्टिंक्टिव फीचर प्रेजेंट होता है और हम बोल सकते हैं ये कैविटी रोल में प्ले करता है with the fourth ventricle region से अंदर, जिसे हम बोलते हैं मेटाकॉइल। ये मेटाकॉइल रीजन जो होती है ये हेल्प करती है for the joining of spinal cord regions में। तो हम बोलेंगे हिंड ब्रेन के अंदर ये दोनों ही पार्ट डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।